नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर। मैं हूं आपके साथ रूपम सिंह। शादियां तो अब आपने कई देखी होगी और शादी को लेकर कोई भी लड़का या लड़की काफ़ी खुश होते हैं, उनके परिवार भी काफ़ी खुश होते हैं। और एक शादी ऐसा भी है जो कि जबरन शादी कर दिया गया है, जिसमें लड़की और लड़का को यह भी पता नहीं था कि आज उनकी शादी होने वाली है और ना ही उनके परिवार को। जी हाँ, यह बात है क्रिसमस डे के दिन, 25 दिसंबर का वो दिन था जब एक लड़की और लड़का दोनों प्रेमी एक दूसरे से मिलते हैं और मिलने के बाद 25 दिसंबर को मिलने के बाद वो लोग प्लानिंग कर रहे हैं कि किस तरह से आज क्रिसमस डे मनाया जाए, कहाँ जाए घूमने, कहाँ जाना है और किस तरह से मनाया जाए, इस तरह की प्लानिंग कर रहे थे। जब वो प्लानिंग कर रहे थे उन बीच उस समय कुछ लोगों ने उन्हें मिलते देख लिया और फिर क्या था, मिलने के बाद यह बात हवा की तरह, आग की तरह पूरे गांव में फैल गई और जितने भी गांव के लोग हैं वो जुट गए। यह मामला दरियापुर थाना का है, जहां पर दोनों लड़की और लड़का 25 दिसंबर को पार्टी को लेकर क्रिसमस डे मनाने के लिए वहां पर जुटे थे और सभी ग्रामीणों ने उन्हें घेर लिया। जब बात उनके तक पहुंची और घेरने के बाद लड़का का जबरन शादी कर दिया गया उस लड़की के साथ। हालांकि वो दोनों नाबालिग थे। लड़का लाख मिन्नतें करता रहा कि मुझे अभी ये शादी नहीं करनी है, फैमिली के साथ, रजामंदी के साथ ये शादी करनी है। आ, लड़का मिन्नतें करता रहा, लेकिन गांव वालों ने एक भी नहीं मानी और उनकी ज़बरदस्ती शादी कर दी गई। शादी करने के बाद लड़का और लड़की दोनों के फैमिली वहां पहुंचे, दोनों परिवार मीटिंग किए और उसके बाद लड़का का जो परिवार है उसके माँ बाप, उन्होंने लड़की यानी कि प्रेमिका जो है, प्रेमिका के घर पे ही लड़का को छोड़कर, प्रेमी को छोड़कर वो लोग वापस चले आए। उसके बाद क्या था, उसके बाद प्रेमी के परिवार थाना पहुंचे और थाना पहुंचने के बाद वो वहां पर केस दायर किए। उनका कहना था कि लड़की के परिवार वालों ने जबरन उन्हें किडनैप करके यह शादी करवाई है, मेरा लड़का नाबालिग है। जब जांच हुई तो जांच के दौरान यह पता चला कि किस तरह से वहाँ पर वो लोग क्रिसमस के लिए वहाँ पर गए थे और दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे, यानी कि प्रेम प्रसंग का यह मामला था और उसमें ज़बरदस्ती शादी करवा दी गई। लड़का ने बताया साफ तौर पे कि यह लड़की से दो साल पहले मिला था, दोनों एक दूसरे के साथ कोचिंग जाते थे और उस दौरान धीरे-धीरे उनमें प्यार हुआ और प्यार के बाद वो लोग धीरे-धीरे मिलते रहे और शादी की बात के लिए अभी वो तैयार नहीं थे क्योंकि वो लोग अभी नाबालिग थे।
फिलहाल लड़का ले जाने को लड़की को तैयार नहीं है, मगर लड़की लड़की के जो परिवार हैं वो लोग तैयार हैं कि लड़की को हम विदा करें लड़का के घर। लेकिन अभी लड़के वाले लेकर नहीं जा रहे हैं। लड़की और लड़का दोनों लड़के के लड़की के घर में ही हैं। हालांकि ये शादी जो है ये जबरन की शादी करवा दी गई है। दोनों के जो शौक हैं शादी के लिए जो खुशियां हैं एकाएक हो गया और खुशियां धरी के धरी रह गई। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, बने रहे न्यूज़ पीआर के साथ। धन्यवाद।